बिस्मिल्ला इल्वाखनाज रोहिम असलाम वालीकूं दोस्तों NTS Tech Master की जानिब से आप सब को अपने चेनल में खुश हमदीद कहता हूँ दोस्तों आज की वीडियो कंप्यूटर साइन्स एम्सिक्यूज और मोर देन 10,000 और आफ जाब्स लिसन नमर फॉइफ है जिस दोस्ते ने पिछले लिसन नहीं देखे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तमाँ वीडियो का लिंक जो है मुझूद है प्लेलिस्ट का लिंक मुझूद है उस पर क्लिक करोगे तो तमाँ वीडियो आपके सामने आ जाएंगे उनको भी क्लिक करके विजिट करें आज अहम कुछ क्षिचन हल करने जा रहे हैं देखो दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं देखे दोस्तों क्षिचन नमबर 36 तब क्षिचन अलड़ी हो चुके हैं पिछले पाच चार वीडियो में क्कि लिए thirds नमबर 33 तो देखें दोस्तों क्षिचन नमबर tbsp अब हमारे पास है the default paper size in Microsoft world 2007 and on world 2007 और उसके बाद इससे पहले जो बेते हैं वो उसका भी था, default क्या कि आप किसको कहते हैं department आपको पहले भी बताया था अब भी बता रहा हूं कि default इसको कहते हैं कि program बनाने वाले ने जिस चीज़ को जिस तरह sit किया हुआ है उसको हम default कहते हैं ठीक है दोस्तों जिस तरह आप वो MS world कोलते हैं तो कल आपको इससे पहले वाले लिक्चर में आपको बताये तकि आपको पांट नदर आएगा देखे पांट में इसमें आपको calibrary नदर आएगा इस तरह पांट साइज गालिवन 11 नदर आएगा आपको इस तरह तो इसको हम default कहते हैं तो जब आपांट साइज को change नहीं करते हैं तो इसका automatically खुद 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 पांट साइज जो है वो option C को देखे ये later size होता है जिस तरह के अब ये है देखे मैं आप आप default size देखे हैं कहां से? कहां से देखे हैं यह be question हो गया कि आपने पांट size को change करना है तो जहां सी change करना है अब देखे here page layout में page layout टेप में चले जाएं Gyaए page layout टेप आमसे देखे this is page layout यह page layout living हो, इसमें मुख्लिट group से group page setup group में आप देखें, page setup group में यहां पर एक łिखा हुआ page size यह देखे, size लिखा हुआ है यह डॉप डाउन, इनुझ अगर आप click करोगे तो यहां पर आप देखोगे, लेटर को, यह ना Latter Size और दूसरा एक जो ज्याद eh इस्तिमाल होके हैं बहुत ज्यादा आपको बताता है घूर्पार्सकर साइज है ये बाणा जो है ये Legal Size Legal Size तोड़े सा लंबा होता है इस तरह का फासिला है ये 8.5 होता है 8.5 और इसकी हाइट जो है नो दोस्तों इस तरह हाइट ये 11 इंच होता है इसका लेटर साइज का और लीगल साइज का जो विद है इस तरह ये 8.5 है लेकिन इसकी चोड़ाई जो है हाइट जो है ये 14 इंच है ये भी याद रखने की बाते हैं दोस्तों तीक है लेटर साइज और legal size के जो है ये इसके size में विद दोनों का age जैसा है 8.55 लेकिन इसकी लंबाई जो है height में letter size का 11 inch है और legal का 16 inch है तो आप आप आपरे पास question number 37 में the correct option is C correct option हमारे पास कुम सा है? C है दोस्तों आपके देखे question number 38 में question number 38 question number 38 अमारे पास है देखे you need to see the width of your text and the world window where would you find the ruler just यही कहता है कि ruler आपको कहां मिलेगा आपको अपने window में window में आपको ruler कहां किस tab में आपको मिलेगा ठीक है दोस्तों तो यहां पर अगर आप देखोगे तो यहां देखें आपने जाना है यहां पर आप देखें यहां पर आप देखेंगे अगर इस चिक को में आटा दूँ तो ruler आड़ जाएगा अगर इस चिक को में रहने दूँ तो यहां रूलर आएगा ठीक है दोस्तों दूसरी ता और कहां से आप ruler को गायब कर सकते हैं अगर आप अप window के लिप्ट राइट साइड देखें राइट साइड यह देखें यहां यह जीज़ जो है यहाँ यह लिका हुआ वी रूलर इसको क्लिक करोंगे तो ruler गायब हो जाएगा इसको अपस क्लिक करोंगे तो इसके साथ ruler देखें इसके ओमपर एक minus का निशान बना हुआ है देखो, यह भी आपको इसी तर्छ आपको बताता है, जनो हुगना आ है मैं भाइने स्वाले ये निशान बना हूवा है यह क्या है दोस्तों, यह इस्प्लिट फेज है फेज को आपने दौत्प्रों में तक्सीम करना है तो आप इसी पेज को तक्सीम कर सकते हैं किस तरह कर सकते हैं देखे इसको मैंनिक क्या ग्रेट किया आप देख przecio गहा हैना दो जगों वींडव बन जाएगी यही फाइन आप दो झगों पर जरा रहा है देखे उपर वाला और नीतिया वाला अब इसको आपने खटक करें, तो उसको उपर डेट करो छोड़ोगे, तो यह घाई हो जाएगा, तो यह माइनस दिशान जो आ रहा है, यह split window के लिए है, split window, तो देखेखे खेंट नूमबर 38 में हमारे पास option A, correct option, option A is the correct option, question number 39 question number 39 question number 39 हमारे पास है you want to apply shading to make one important paragraph stand out you do this by अब this shading apply करना है तो इसको आप कैसे करोगे shading को apply करने के लिए आप option B को देखे ज़रा option B this one अब ने पहले जाना है home table में home table में वहाँ paragraph group में आपको shading में दर आएगा ठीक है देखे मैं जाता हूँ home table को पहले click करता हूँ this is home table यह क्या है home table है इसको मैंने click किया अब जाके देखे प्रेग्राफ टेफ को देखे यह प्रेग्राफ group है this group को मैंने इसमें आपको shading में दर आएगे यह वाला shading के आइकान इसको click करें दो जो किसी भी प्रेग्राफ को जिस तरह देखे मैं इस पूरे line को shade करना चाहता हूँ तो मैं इसको shade कर सकता हूँ आपको try करके देखे time जहरा हो रहा है ठीक है दोस्तों आगे देखे question number 40 को देखे question number 40 को देखे question number 40 question number 40 हमारे पास है this one are you realize that you have misspelled the name of column screen tick a screen screen है ये screen लिका हूँ ये screen है an important point ये एक important आपने जस्ट आपको simple बता देना चाहते है का आपने documents में एक ही किसम की spilling को बहुत ज़रे जगा उसको misspill लिका हूँ है एक word ऐसा है जिसको आपने document आपकों में बहुत ज़्यादा जगाते है आजारों की इतादाद में आप सवों की इतादाद में जितने मर्दी उसकोई spilling आपने गलत लिकी है अब आप चाहते हैं कि उसकी spilling को आपने एक करेक अलो तो कौन सी तरीका आपको आपनाना चाहिए आप चाहिए के बहुत ज़्यादा जयादा जाए होगा कि आप आपने करेक करना जाए तो इसके लिए आप सान तरीका यह के आपने उस लखस को find करें और replace all पर click करोगे तो यह देखे options D को use find and replace on the home table home table पर click करोगे तो आखिर में देखे एबन के आखिर में देखे यह लिखा हुए find and replace find and replace इस पर click करोगे देखे जिस मैंने find को click किया जहां जिस लब्द को आपने find and replace करना है देखे यह find and replace की उसको यहां लेके जो जिसको आपने misspill लग जो है न उसको यहां पर misspill लेके और replace with को जो correct spilling है उसको लेके और नीचे देखे यहां पर लिकाओ है replace all replace all इस पर click करोगे तो चाहिए जितने मर्गी आपने वहां पर misspill की होई है वो सब के सब तमाम के तमाम आंग जटकते ही correct spilling जा जाएगी question number 41 question number 41 question number 41 ने मारे पास है when you click on the find feature उसी find वाल केते हैं find वाल बटन को क्लिक करोगे उसी क्या होगा find and replace window open हो जाएगी यह तो अभी हो जाएगा लेकिन इसके लिए shortcut आपको बता देने चालता हूँ यह एक ही window आपको तीन किसम के shortcut से open होगी देखें यह वाले window जाएगी तीन किसम के shortcut से open होगी एक है इसमें find control F से point होगी control check ठीक है देखें मैंने control F दबाएगे तो वही window आगया ओके यह control H replace इसके साथ यह एक बात आपनी यार रखनी है जब control F में दबाता हूँ तो क्या होगै कि यह ठीक होगा जब control H दबाता हूँ तो यह वाला çıktı होगा अर जब मैं Control G दबाता हूँ यह एक होगा यहां पर एक बात और بتाना चालता हूँ इस find में देखे, डी के नीचे लाइन लेगी हुई है, लेगी हुई है, और इसी तरह, इस replace के नीचे इसमें देखे, तो P के नीचे एक छुटी ची लाइन लेगी है, इसी तरह, go to में देखे, तो G के नीचे लाइन लेगी हुई है, इसको hot keys केते हैं, H, O, T, hot, इसी तरह, आ मदलब क्या है दोस्तों यह वक्ता आने पर आपको बता हूंगा यह भी थे आहम topics है आचा question number 41 में हो गया feature यह हो गया 41 में option B correct है option B is the correct option 42 में देखें दोस्तो question number 42 देखें दरा question number 42 You want to make it easy for the reader to find related information in another part of your document the best way to do this is आप ऐसा ही कि आपके बहुत सारे document सामें लिखें कुछ information आप दे लिखें आप और reader चाहता है कि इसके related information किसी और जगा पढ़िये तो आपने क्या करना है उसको यह कहां कैसे जाएगा जिस तरह आप internet पर देखते हैं तो वहां पर दीचे लिखा हूँता है read more देखें आपने read more का लबजाता है जब read more का क्लिक करोगे तो उसके relating portion खुल जाते हैं इसी तरह हम अपने डंकुन में hyperlink लगा सकते हैं hyperlink उस place को हम hyperlink कर लेते हैं जिस जगह जाना चाहते हैं और यहां पर उसका link दे रहेते हैं तो उसको जैसे हम क्लिक कर लेते हैं करसर अटोमेटिकली वहां पर जाम कर जाता है इस video आपको डिटेल से बताऊंगे आप टाइम तोड़ा है दोस्तों तो यहां पर option a is the correct option option one is the correct option आगे देखे question number 43 देखे question number 43 question number 43 हमारे पास है you need to insert a copyright mark copyright यह देखे इसको copyright mark कहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए यह दो तरीके से copyright जो है आप इस तरह थे किए मैं इसको पहाँ हो यह दहांपर आपको डिकाता हूँ यहां पर कापी राइट डिकाता हूँ तो मैंने ब्रेकट कोल दी C लिखा और जैसे मैंने ब्रेकट बन गया तो copyright की symbol automated के लिए बन गई है यह तो इस तरह है तो लेकिन यह है कि मेनू किस मेनू से करना है आप देखिए insert menu पर इस पर आप जाओगे insert tab यह देखिए insert tab है हमारे पास इस पर ख्लिक करोगे तो यह देखिए ribbon के आखिर में symbol group बना हुआ है इस में आपने symbol पर ख्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी copyright का symbol नगरा रहे है तो यहाँ पर देखिए हमारे पास option हो गया B, option B is a correct option, this is correct option, question number 44 question number 44 question number 44 आपने पास है this one you need to insert a footnote to cite a quotation in your research paper आपने footnote insult करना है तो कहा से पर लści just यह ich question है footnote कहा से आपने insult करना है आप देखिए footnote कहा से insult करोगे footnote की shortcut में बनाथ आप लगये वाकाने पर बताएं डिसकस करेंगे आपने जाना है reference tab में यह माले पास reference टेब है इस पर click करोगे इस पर click करोगे तो यहां पर आपको footnote और endnote नज़र आ रहे हैं यह देखे footnote और endnote दोन आप यहां दे कर सकते हैं तो यहां पर आप आप आपर आपर पास correct option is E this is a correct option आगे देखे question number 45 and the last question of this video यह देखे the standard footnote reference marker format is यह question पहले भी user चुका है यह सुपर स्क्रिप्पो टैफ मूट नो जब हम insert करते हैं तो उसकी राइटिंग की कार्मेट जो है वो सुपर स्क्रिप्ट and सब्सक्रिप्ट इस बारे में आपको मजीद बताता चलोंने इंशालला टाइम आने पर इसको भी बताऊंगा दोस्तों यह थी आज की वीडियो पसंदाने की जूरत है प्लीस चैनल को भी सब्सक्रिप्ट करते हैं वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें तैंजों आप वाचें